taarak mehta ka ulta chashma एक ऐसा शो है जो लोगों को हंसा हंसा के पेट दर्द कर देता है। पर जिस तरीके से एक से बढ़ के एक किरदार इस शो को छोड़ते जा रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि ये शो अब जल्द ही बंद होने वाला है। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। taarak mehta ka ulta chashma, ये शो एक ऐसा शो है जो बड़ों से लेके बच्चों तक हर किसी को हंसाता है और हर किसी को पसंद भी आता है। पर धीरे धीरे जेठालाल अकेले होते जा रहे हैं। पहले उनकी पत्नी दयाबेन और अब उनके परम मित्र शैलेश जी भी इस शो को छोड़ चुके हैं। लोगों का कहना है कि एक महीने से वो शूटिंग पर नहीं आ रहे हैं और अब वापसी का भी कोई इरादा नहीं लग रहा है, क्योंकि लगातार एक महीने काम ना करने पर शो में वो किस तरीके से आएंगे। शो के मेकर्स का कहना है कि मुझे इस बारे में पहले से अवेयर नहीं किया गया है, पर जेठालाल धीरे धीरे अकेले हो गए हैं और उनको लेकर कई बातें भी सामने आ रही है। जिस तरीके से जेठालाल अपने मज़ेदार बातों से लोगों को हंसाते हैं और एक्टिंग से लोगों को इम्प्रेस करते हैं, अगर ये शो बंद हो जाता है तो कई लोगों को फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि ये एक ऐसा शो है जो लोगों को हंसाने में मदद करता है। अब सवाल ये है कि सच में शैलेष लोढ़ा वाकई ये शो छोड़ चुके हैं या मजाक है, क्योंकि इससे पहले भी कई बार ऐसा हो चुका है और वो हमेशा नए अंदाज में वापस आ चुके हैं। पर लगता है इस बार वाकई में उन्होंने शो छोड़ने की ठान ली। अगर सच में इस तरीके से हर एक मज़ेदार किरदार छोड़ते जाएंगे इस शो को, तो शो मेकर्स को सच में ही ये शो बंद करना पड़ेगा। आपका क्या विचार है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।